दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है सन 2001 देहरादून के एक दशहरे मेले में। यहाँ दो बच्चे युग और Aditi आए हुए थे। Aditi युग के साथ दोस्ती करने के लिए आगे आती है, पर युग ने उसे धक्का दे दिया और यहीं एक औरत आकर Aditi को अपने साथ ले गई। नौ दिन बाद एक नदी के किनारे Aditi की बॉडी मिलती है। कहानी पंद्रह साल आगे गई। इंडियन गवर्नमेंट ने एक लॉ पास कर दिया था कि जितने भी पंद्रह साल या उससे पुराने क्रिमिनल केसेस हैं वो हमेशा के लिए बंद कर दिए जाएंगे और इसी वजह से Aditi की मां संजना तिवारी के साथ सैकड़ों लोग इस लॉ के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, क्योंकि पंद्रह साल से चलता आ रहा Aditi का मर्डर केस अब तीन दिन बाद बंद कर दिया जाएगा। यही हमारे सामने आता है युग, जो अब एक पुलिस इंस्पेक्टर बन चुका था। वो पंद्रह साल पहले की घटनाओं को याद करता है कि कैसे Aditi को किडनैप करने का आरोप एक मेडिकल स्टूडेंट राघव नौटियाल पर लगा था, पर सिर्फ युग ही जानता है कि Aditi को एक आदमी ने नहीं बल्कि एक औरत ने किडनैप किया। सीन दोबारा पंद्रह साल बाद 2016 में शिफ्ट हुआ। Aditi की मां फैसला करती हैं कि जब तक गवर्नमेंट इस लॉ को वापस नहीं लेगी वो पुलिस स्टेशन के सामने से नहीं उठेंगी। पुलिस स्टेशन के बाहर लोगों की भीड़ लग जाती है। पुलिस डीएसपी वामिका रावत ने अपने जूनियर बलवंत को कहा कि पंद्रह साल पुरानी सभी केसेस की फाइल लाओ, पर यहाँ फाइल लेकर आता है पुलिस में नई ज्वाइनिंग कर रहा युग। उसने आते ही बलवंत से बहस करनी शुरू कर दी तो वामिका ने उससे पूछा कि तुम कल प्रोटेस्टर्स के साथ क्या कर रहे थे। वो कहती है कि कोई मजाक है क्या ये, जिस पे युग ने कहा कि हाँ मजाक ही तो है, वो बेचारी Aditi की माँ पंद्रह सालों से अपनी बेटी के लिए इंसाफ मांग रही है, पर पुलिस की नाकामयाबी की वजह से तीन दिनों में वो केस हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। यहाँ युग को फिर से याद आता है कि कैसे पंद्रह सालों पहले वो सबको बताता फिर रहा था कि Aditi को किडनैप करने वाली एक औरत है, पर किसी ने उसकी सुनी नहीं। युग की ये चिट एक ऑफिसर शौर्य अंतवाल के हाथ लग जाती है, पर इससे पहले वो इसे पढ़ पाता उसे उसके सीनियर्स ने बुला लिया। शौर्य ही उस वक्त Aditi के केस पर काम कर रहा था। Aditi के किडनैपर ने Aditi के पेरेंट्स को मैसेज कर पांच लाख रुपए मांगे थे और ये फोन नंबर एक मेडिकल स्टूडेंट राघव नौटियाल का है जो इस वक्त फरार था। और तभी खबर मिली कि Aditi की डेड बॉडी मिल गई है। Aditi की मां ने अपनी बच्ची को ऐसे देख पुलिस पर चिल्लाना शुरू कर दिया कि क्यों नहीं पकड़ पाए आप उस राघव को। तो शौर्य यहाँ से वापस पुलिस स्टेशन गया। उसे अपने डेस्क पर एक नोट दिखता है जिसमें लिखा था तीन नवंबर पंचाचूली टेक्सटाइल मिल, तीन नवंबर आज ही है। शौर्य कुछ सोचने लग गया और तभी वहां आई वामिका, जो इस वक्त एक जूनियर पुलिस ऑफिसर थी। वामिका का यहाँ से ट्रांसफर हो चुका था तो वो शौर्य को गुड बाय कहने आई है। शौर्य उसे अलविदा कह निकल गया। वो अपने सीनियर्स को जा बताता है कि Aditi का कत्ल या अपहरण राघव ने नहीं किया। वो कहता है कि राघव एक होशियार मेडिकल स्टूडेंट है जो कभी भी अपने खुद के फोन से Aditi के पेरेंट्स को मैसेज करने का पागलपन नहीं करेगा और राघव के पास तो पैसों की भी कोई कमी नहीं थी कि उसे किडनैप करके पैसे मांगने पड़े।
पर शौर्य का सीनियर कहता है कि तो है कहाँ है तेरा राघव नोटियाल। उसने शौर्य को डांटना शुरू कर दिया कि अलग अलग थ्योरीज बनाने की जगह जाकर कातिल को ढूंढ। और इसी के बाद शौर्य पढ़ता है युग की वो चिट की Aditi को ले जाने वाली एक औरत थी। शौर्य यहाँ से निकलकर एक ड्रग डीलर के पास जाता है। दरअसल राघव के फोन से आखिरी फोन इसे ही किया गया था। शौर्य ने इस आदमी को पकड़ इसे राघव के बारे पूछा। ये बताता है कि मैं राघव को तो नहीं जानता, पर राघव की गर्लफ्रेंड मेरे लिए काम किया करती थी। इस आदमी ने बताया कि मैं राघव से बस उसकी गर्लफ्रेंड के साथ एक ही बार मिला था। शौर्य ने पूछा कहाँ मिले थे? इसने बताया पंचाचूली टेक्सटाइल मिल में। उस नोट में भी इसी मिल का नाम था। कहानी फिर से 16 साल आगे गई। युग Aditi के केस की फाइल चेक कर रहा था। उसके सामने आया कि मरने के बाद Aditi के शरीर में कुछ ऐसे केमिकल्स पाए गए थे जो टेक्सटाइल मिल्स में इस्तेमाल किए जाते हैं। तो 16 साल पहले शौर्य उस मिल में पहुंच गया। वो गेट से छलांग लगा अंदर जाता है। यहाँ उसे एक पैरों के निशान दिखे, एक मेले में मिलने वाला पंखा दिखा, एक बच्चे के जूते दिखे। पर इधर 16 साल आगे युग के पुलिस स्टेशन की लाइट चली जाती है। उसने जल्दी से जाकर एक कैंडल जलाई तो इधर शौर्य को राघव नोटियाल की बॉडी मिली। इसी के साथ साथ घड़ी में टाइम हो जाता है Gyarah Gyarah. शौर्य ने अपने वॉकी टॉकी से युग को बुलाया। 16 साल आगे युग भी शौर्य की आवाज सुन पा रहा था। वो भागकर बंद लोकर्स में आवाज आने वाले वॉकी टॉकी को ढूंढता है। उधर से शौर्य बोला कि मैं इंस्पेक्टर अंतवाल बोल रहा हूँ, मैं उसी टेक्सटाइल मिल में हूँ जिसके बारे तुमने मुझे बताया था। यहाँ मेरे सामने राघव नोटियाल की डेड बॉडी पड़ी है। पर युग को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि शौर्य क्या बोल रहा है और तभी किसी ने आकर पीछे से शौर्य पर हमला कर डाला। युग के पुलिस स्टेशन में लाइट वापस आ जाती है। यहाँ उसके साथी ऑफिसर ने उसे दिखाया कि क्या फूक कर बैठे हो, इस वॉकी टॉकी में तो बैटरी ही नहीं है। युग कंफ्यूज हो जाता है कि ऐसे कैसे हो सकता है, अभी तो उसने इससे बात की थी। युग सीधा यहाँ से निकल उस टेक्सटाइल मिल में गया। यहाँ उसे राघव नोटियाल का सड़ा हुआ कंकाल मिलता है। युग ये देख इतना डर गया कि वो सीधा बाहर भागा। हमें दिखाया जाता है कि राघव नोटियाल अपनी गर्लफ्रेंड को ढूंढते हुए यहाँ आया था, पर उसे भी मार दिया गया। तो अगले दिन युग पुलिस को यहाँ लाता है। वामिका इस कंकाल को देखकर डर रही थी कि कहीं ये शौर्य तो नहीं। वामिका ने युग से पूछा कि तुम यहाँ क्या कर रहे थे और ये कंकाल सीधा तुम्हें ही क्यों मिला। युग वामिका को कल रात हुई घटना के बारे नहीं बताता। उसने बस इतना कहा कि कंकाल के डीएनए को एक बार राघव नोटियाल के डीएनए से जरूर मिलाना। युग वापस अपने घर जाता है, पर आज फिर Gyarah Gyarah पर वैसा ही हुआ। घर की लाइट जल बुझने लगी, वो वॉकी टॉकी फिर ऑन हुआ। सामने शौर्य जख्मी पड़ा था। तो इधर से युग उसे पूछ रहा है कि अंतवाल जी आपको उस कंकाल के बारे कैसे पता? पर शौर्य बस इतना कहता है कि इंस्पेक्टर युग ये मेरा लास्ट ट्रांसमिशन है, ये ट्रांसमिशन 1990 में फिर शुरू होंगे, पर तब तुम्हें मुझे इनके बारे विश्वास दिलाना होगा।
शौर्य कहता है कि पास चेंज हो सकता है, बस तुम हिम्मत मत हारना। युग शौर्य की कोई भी बात नहीं समझ पाता। ट्रांसमिशन खत्म हो गया। अगले दिन से ही युग इंस्पेक्टर अंतवाल के बारे पता करना शुरू कर देता है कि आखिर ये है कौन। उसे पता लगता है कि Uttarakhand पुलिस में लास्ट सोलह सालों में पंद्रह इंस्पेक्टर थे जिनके सरनेम अंतवाल हैं। युग कब जानना होगा कि इनमें से उसकी बात किससे हुई। तो यहीं इधर वामिका को उस कंकाल की फोरेंसिक रिपोर्ट मिलती है। डॉक्टर ने बताया कि इसे पहले बेहोशी का इंजेक्शन दिया गया था और फिर ड्रग के ओवरडोज से इसकी हत्या कर दी गई। इसी के साथ साथ वहाँ इस कंकाल की डीएनए रिपोर्ट आती है। ये कंकाल राघव नौटियाल का ही था। वामिका सीधा युग के पास गई। उसने पूछा कि तुम सीधा उसी मिल में कैसे पहुँच गए जहाँ राघव नौटियाल का कंकाल था। युग ने कहा, क्योंकि Aditi के शरीर में कुछ ऐसे केमिकल्स मिले थे जो एक टेक्सटाइल मिल में ही होते हैं और वो मिल 1998 से बंद पड़ी थी, तो मैंने बस अपना चांस लिया कि Aditi को शायद वहीं रखा गया था। युग बताता है कि 15 सालों पहले मैंने Aditi को किडनैप होते देखा था और उसे किसी आदमी ने नहीं बल्कि औरत ने किडनैप किया था। मैं ये पंद्रह सालों से सबको बता रहा हूँ पर कोई मेरी नहीं सुन रहा। तो यहीं इधर दूसरी तरफ ये डीएनए रिपोर्ट उनके सीनियर्स के हाथ लग गई। उन्होंने इस रिपोर्ट को एक अच्छा मौका माना इस केस को बंद करने का। अब वो सबको ये कह देंगे कि राघव ने ही Aditi को मारा, जिसके बाद वो ड्रग का ओवरडोज ले खुद मर गया। पर युग इस बात से सेटिस्फाई नहीं था। वो Aditi को इंसाफ दिलाना चाहता है, पर उसके सीनियर्स ने मीडिया और Aditi की माँ के सामने झूठ बोल दिया। अब युग ये चीज देख नहीं पाता। उसने जाकर मीडिया के आगे सब सच बोल दिया कि Aditi का मर्डर राघव ने नहीं बल्कि किसी औरत ने किया है। दरअसल राघव को लगने वाला बेहोशी का इंजेक्शन कोई आम इंजेक्शन नहीं था, वो बस किसी हॉस्पिटल में ही मिल सकता है। तो युग कहता है कि वो औरत मेडिकल कॉलेज में काम करती थी, अब उसकी उम्र 35 या 36 साल होगी। युग ने मीडिया के आगे ये बात कह दी कि हमारे पास उसके खिलाफ सारे सबूत हैं, हम उसे जल्द ही पकड़ लेंगे। उसके सीनियर्स जैसे ही टीवी पर एक खबर देखते हैं वो आग बबूला हो गए। पर वामिका ने सिचुएशन को संभाला। वो अपने सीनियर्स को कहती है कि अगर कोई भी मीडिया वाला राघव की फोरेंसिक रिपोर्ट निकलवा लेता तो सारा सच उनके सामने आ जाता और पुलिस की बदनामी होती। युग भी कहता है कि मेरे पास उस औरत के खिलाफ गवाह है, मैं हूँ गवाह। वो बताता है कि मैंने उस रात उस औरत को देखा था, उसने मोटे मोटे जूते डाल रखे थे, उसकी हाइट थी पाँच चार, उसे ड्रग्स की लत थी और उन्हीं ड्रग्स के पैसे चुकाने के लिए उसने ये किडनैपिंग की। वो बताता है कि राघव को अपनी गर्लफ्रेंड के इस प्लान के बारे में पता लग गया था, तो इसीलिए उस औरत ने राघव को भी मार डाला। युग कहता है कि टीवी पर यह न्यूज देखकर पक्का कोई ना कोई हॉस्पिटल में काम करने वाली औरत अजीब बिहेव करेगी, जिसे देखकर हमें फोन आएगा। उन्हें फोन आता भी है, पर एक साथ कई फोन आने शुरू हो गए। उनके सीनियर ने वामिका को धमकी दी कि 24 घंटों में कातिल को सबूतों के साथ पकड़ो, वरना अपना हिसाब लगा लेना। पुलिस की अलग अलग टीम्स अलग अलग हॉस्पिटल में चेकिंग करना शुरू करती हैं। तो यहीं इधर एक नर्स ये खबर देख इतनी डर गई कि वो हॉस्पिटल छोड़कर ही भाग निकली। उसकी साथी नर्स ये नोटिस करती है उसने पुलिस को फोन किया, पुलिस सीधा हॉस्पिटल पहुंची। उन्हें उसके लोकर में Aditi तिवारी के लापता हो जाने की न्यूज के कटआउट मिले। युग ये देखकर कंफर्म हो गया कि यही हमारी कातिल है, पर इस वक्त वो नैनीताल में थी। इस औरत कृति को नैनीताल से गिरफ्तार कर देहरादून लाया गया, पर ये कहती है कि मैं इन सब चीजों के बारे कुछ नहीं जानती, मेरा तो अभी अभी ब्रेकअप हुआ है, जिसके बाद मैं बस थोड़ा टाइम अकेले बिताने एक होटल में चली गई थी। यहाँ तभी युग को भी याद आया कि जो जूते उसने उस औरत के पैरों में देखे थे वो कोई आम जूते नहीं बल्कि पोलियो के मरीज द्वारा पाए जाने वाले स्पेशल जूते हैं। युग ने जल्दी से कृति के जूते उतरवाए। वो कहता है कि चल कर दिखाओ, ये वो औरत नहीं है। युग ने बताया कि हमारी उस कातिल को पोलियो है। तो वामिका ने कृति से उस लॉकर के बारे पूछा। कृति ने कहा कि ये मेरा नहीं मेरी साथी का है जिसने मेरी कंप्लेंट की। युग सोचता है कि वो औरत दो दो मर्डर करने के बाद भी भागी नहीं बल्कि उसने अपने साथी को फंसाया। युग समझ जाता है कि उस औरत को इस चीज में मजा आ रहा है और वो पक्का इस वक्त भी पुलिस स्टेशन के आसपास ही होगी। उन्होंने पुलिस स्टेशन के आसपास के कैमरा चेक किए, उन्हें वो औरत मिल गई। युग बाहर भागा पर मीडिया उसे आगे जाने नहीं देती। उसे वो औरत अपने सामने दिख रही है पर वो वापस मुड़ गई। वो युग के सामने ही अपने कार से निकलने वाली होती है कि वामिका ने उसे पकड़ लिया, पर Aditi का केस भी बस 12 मिनटों में बंद हो जाएगा। उन्हें जैसे तैसे करके इस लड़की रितु से सच उगलवाना होगा, पर ये इतनी आसानी से कुछ नहीं बोलने वाली थी। इसे पता था कि अगर ये 12 मिनट चुप रहेगी तो 12 मिनटों के बाद पुलिस उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकती। पर वामिका कहती है कि हमें राघव के कंकाल के पास उसका चश्मा मिला था, उसमें तुम्हारा खून लगा हुआ है। वामिका कहती है कि हमारे पास तुम्हारे खिलाफ पुख्ता सबूत हैं, पर रितु वामिका की बातों में नहीं आती। वो कहती है कि डीएनए रिपोर्ट दिखाओ। डीएनए रिपोर्ट अभी तक नहीं आई थी। वामिका बस झूठ बोल रही है कि डर के मारे रितु अपना जुर्म कबूल कर ले। तभी युग भाग कर डीएनए रिपोर्ट लेकर आया। वो कहता है कि ये रही रिपोर्ट्स, पर फाइल खाली थी, उनका वक्त पूरा हो गया, ये केस हमेशा के लिए बंद हो जाता है। रितु उठकर यहाँ से निकल गई। इसी के साथ डीएनए रिपोर्ट्स तो आई, पर वो लोग एक मिनट लेट थे। Aditi की माँ अपने सामने ही रितु को जाते हुए देख रही है, पर तभी एक डॉक्टर भागकर वामिका को कुछ दिखाती है। ये एक टोल टिकट थी बारह बजकर पांच मिनट की। इसका मतलब है कि राघव उनतीस अक्टूबर 2001 को बारह बजकर पांच मिनट तक जिंदा था, यानी राघव का केस अभी बंद नहीं हुआ, अभी एक दिन बाकी है। उन्होंने भागकर रितु को पकड़ा कि राघव नौटियाल के कत्ल के जुर्म में तुम्हें गिरफ्तार किया जाता है। तो तभी Aditi की माँ वहां आई। वो कहती है कि Aditi के केस का क्या, उसकी सजा इसको कौन देगा। यहाँ Aditi की माँ खुद ही रितु को मारना शुरू कर देती हैं। वामिका ने उन्हें शांत किया तो इसी के साथ सुप्रीम कोर्ट भी इस लॉ को वापस ले लेता है। Aditi को अब इंसाफ मिल जाएगा। युग ने जाकर Aditi को श्रद्धांजलि दी। तो वामिका जाती है शौर्या के घर। वो याद करती है कि कैसे वो शौर्या को पहली बार मिली थी। शौर्या के पिता उसे शौर्या की घड़ी ठीक करके देते हैं। वो दोनों ही शौर्या की बात करने लगे कि कैसे वो पंद्रह सालों से आज तक उसका इंतजार कर रहे हैं। पर यहीं इधर दूसरी तरफ गवर्नमेंट ने Aditi के केस को सोल्व होते देख एक स्पेशल यूनिट बनाने का फैसला किया। ये यूनिट बहुत टाइम से अनसोल्व पड़े केसेस को सोल्व करेगी। वामिका और युग के सीनियर्स ये खबर देख गुस्सा हो गए कि हाथ में आए केस सोल्व नहीं हो रहे और अब युग और वामिका की वजह से उनके ऊपर और केस आ गए। पुलिस आईजी अपने जूनियर को कहता है कि हमने जैसे पहले शौर्या के साथ किया था, वैसा ही इस नई यूनिट के साथ भी करना होगा। वो लोग इस यूनिट में डालते हैं वामिका, युग बलवंत और उस डॉक्टर को जो टोल टिकट लेकर आई थी। उन्होंने इन्हें दिया अब तक का सबसे बड़ा unsolved case tie and die, जो शुरू हुआ था 1990 में। एक सीरियल किलर लड़कियों को मारकर उनके हाथ पैर बांध देता था, उनका मेकअप बिगाड़ देता था और आज तक उस कातिल के एक फिंगरप्रिंट भी नहीं मिले। वामिका की टीम इस केस पर काम करना शुरू करती है। तो 3 अगस्त 1990 में पुलिस एक जंगल में छानबीन कर रही थी और Gyarah Gyarah बजते ही युग का वॉकी टॉकी फिर ऑन हुआ। अब की बार वो 1990 में उस जंगल में छानबीन कर रहे शौर्या से कनेक्ट हुआ था। युग कहता है कि अंतवाल जी आप कहाँ चले गए थे, कहाँ हो आप? शौर्या ने कहा कि मैं बंजोरी जंगल में एक लड़की रजनी नेगी को ढूंढ रहा हूँ। युग कहता है कि ये रजनी नेगी की लाश तो उसी जंगल में पुराने पुल के नीचे मिली थी। शौर्या समझ नहीं पाता कि वो क्या कह रहा है और तभी पुराने पुल के नीचे उन्हें एक लाश मिल गई। शौर्या चौंक जाता है कि इसके बारे इस वॉकी टॉकी में बात करने वाले को कैसे पता। इसी के साथ साथ युग ने शौर्या को अगले विक्टिम के बारे भी बताया था जो एक रेलवे स्टेशन पर मिली थी। तो इधर युग की team tie and die case पर काम कर रही है। युग बताता है कि हमारी सारी विक्टिम्स 22 से 35 साल की थी और सबका ही मेकअप खराब किया गया। शायद किलर को औरतों की आजादी से प्रॉब्लम है और वो इसीलिए इन सबको मारकर बांध देता था। यही कहानी शिफ्ट हुई 1990 में एक लड़की पलक भी अकेले सफर कर रही थी। एक आदमी उसके पीछे लगा हुआ है, पर ये शौर्या था और पलक उसकी गर्लफ्रेंड थी। शौर्या पलक को वार्न करता है कि आजकल बाहर माहौल बहुत खराब है। तो यहीं अगले दिन युग के बोले हुए रेलवे स्टेशन पर वो कातिल एक औरत के पीछे लग गया, पर इसी के साथ युग की बात सुनकर शौर्या यहाँ पहुंच चुका था। तो यहीं इधर युग के आसपास फिर से वैसी अजीब चीजें होने लगी। शौर्या को रास्ते में एक औरत का गिरा हुआ बैग दिखता है, वहीं साइड में वो औरत भी पड़ी थी। शौर्या ने जाकर देखा कि वो अभी जिंदा है। तो यहीं इधर 2016 में सब कुछ चेंज हो गया। दोस्तों यही होता है इस कहानी का फर्स्ट पार्ट खत्म। आगे की कहानी आपको मिलेगी नेक्स्ट पार्ट में। पर आगे बढ़ने से पहले वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।